दोस्तों इसमें आप लोग बताने वाले हैं कि अगर आप लोग बीना CSC ID के आप लोग अपना अइसमान कार्ड बनाना चाहते हैं कुछ इस परकार से तो कैसे आप लोग बीना CSC ID के आप अपना अइसमान कार्ड या फिर आप अपने गाउं महले का या फिर आप अपने परि बिना CSE ID के आप अपना स्मार्ट कार्ड कैसे बना सकते हैं या किसी भी वेक्ति का तो उसकी complete जनकारे आप लोग को इस वीडियो में बताने वाले हैं तो मैं आप लोग के यहां पर बताना चाहूंगा कि मेरे चैनल पर भी थोड़ा वीडियो कम आ रहा है इसलिए कम आ रहा ह रहा है तो इसमें जोए जितने भी cse संचालक यह लिए उनका ऑप्रेटर वरागें में किसी परकार का समश्या होता है यह इसमें बनाने किसी परकार का समश्या होता है तो उसके technical problem को हमको दूर करने लिए रखा गया है तो सी किया थोड़ा वीडियो मेरा जोगले लेट रहा है ठीक है मतलब टाइम टू टाइम अपडेट कोई भी चीकार नहीं दे पा रहे हैं तो इसके लिए सोरी तो चलिए जानते हैं कि कैसे जो है आइसमान कार्ड बीना इस बापसाइट का डेक्ट लिए वीडियो डिपकिशन में दे दिए वहां से वे क्लिक करके के डेक्ट इस आइसमान कार्ड के आपसिली बापसाइट पर आने के बाद आप लोग कैसे बनाएंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको इस पोर्टल में लोग-इन होना होता है तो login आप जो है कैसे होएंगे देखिए फिर मैं आप लोग बता दू इस वीडियो में आप लोग को प्रोपर जो है बीना CSC के माध्यम से आप लोग को बताने बला हूँ ठीक है तो आपको इसमें login होने के लिए इसमें दो option दिये गे एक beneficiary का और एक operator का तो जिनके पास CSC ID है तो ओ लोग यहां पर operator option चूज करेंगे यहां पर अपना login करेंगे ठीक है अगर जिनके पास CSC ID नहीं कोई चीका यहां पर बीना CSC ID के बनाना चाहते हैं वो लोग तो यहां पर क्या करेंगे यहां पर जो है कोई सभी एक mobile number इसमें type करे करेंगे ठीक है चाहिए कहीं भी वो नंबर रेश्टार्ड हो या ना हो उससे कोई माने मतलब नहीं है ठीक है कोई भी mobile नंबर टाइप करके यहां पर verify option आ जाएगा इस पर क्लिक करेंगे उस mobile पर OTP चला जाएगा जो OTP आपको यहां पर फिल करना पड़ेगा यहां पर ज यहां पे अपने percentage करेंगे कि आप कौन से से यानि जिनका बना लाएय को से बिलोंग करते यहां पर सबसे पहले चूझ करेंगे उसके वाद यहां पर यहां पर चूझ करना चाहते तो करेंगे नहीं तो अन्य था चैँझ को भी देंगे कोई दिकत नहीं होगा उसके बाद यहां पर सर्च वाई यानि किस माध्यम से आप उन कंडिडेट का डेटा आप सर्च करना चाहते हैं जैसे फैमिली आइडी दिया हुआ है यानि कि फैमिली आइडी में वहाँ हो जाता है जैसे कि आगर आपके पास रासन कार्ड़ जिन करने डिट का दे रहे हैं तो उनके रासन कार्ड नमबर जो भी होगा अगर उसके माध्यम से सर्च करना चाहते तो फैमिली आइडी चूज करेंके यहां पर रासन कार्ड का संख्या करने के बाद यहां पर सर्च पर किलिक करने के बाद अगर कुछ इस परकार से नो बेनिफिशरी फाउंड करके कुछ इस परकार से इरा राता है तो आप लोग जोई कमेंग से समय बताइगा चलिए यहां पर फिर से यहां पर अधार नमबर टाइप करके यहां पर सर्च कर लेता हूं जैसे सर्च पर हमने यहां क्लिक किया सर्च पर क्लिक करने के बाद यहां पर देख सकते हैं उस बेनिफेसरी का जो डीटेल है यहां पर आ चुका है ठीक है तो यहां पर अब इसमें जो है देख सकते करेंगे क्लिक करने के बाद आगर उनके रासन कार्ड में अदहार नमबर लिंग होगा तो यहां पर उसका कुछ लाश्ट अंग दिखेगा और बाके सुरू का हाइड होता है तो विरिफाई करने के लिए यहां पर विरिफाई option पर क्लिक करेंगे यहां पर कुछ turn and condition आएगा इसको करेंगे अब यहां पर उन्तिकेट मोड पुछा जा रहा है यानि कि आप इस कंडिडेट को किस प्रकार से विरिफाई करना चाहते हैं अगर उन कंडिडेट के जिनका बना रहे हैं समान कार्ड अगर उनके अधार कार्ड में मॉबाइल नमबर लिंक है तो यहां पर अधार OTP सब्सक्राइब करें मैं अधार OTP के जड़ी आप लिए संब्सकुद्स दोखाइब कर तो किन आपर लिए मंदाया बेड़र करें तो फिर से यहां पर मैं fingerprint option चूछ करता हूँ फिर यहां पर verify पर क्लिक करेंगे accept करेंगे allow पर क्लिक कर लेते हैं और फिर से यहां पर fingerprint में light जल जाएगा ठीक है तो यहां पर फिर से ग्राफर बोला जाता है ठीक है तो यहां पर यहां पर यहां पर कुछ इस परकार से करेंगे और यहां पर कुछ इस परकार से आपको पीक आपको ले लिया है प्रोसेट पर क्लिक करते हैं अब यहां पर फोटो जो अपलोड हो चुका है अब यहां पर क्या करेंगे यहां पर mobile नंबर पूछा जाता है यहां पर बोला है कि आप mobile नंबर इसमें देना चाते है ठीक है अगर आप देना चाते है तो yes पर ही टिक करके यहां पर mobile नंबर हर्ट जाएगा ठीक है तो यहाँ पर चलिए मैं अपना जो मुभाइल नमबर है यहां पे फेल कर लेता हूं फिल करते हैं यहां पर वेरिफाई आप्सन आजाएगा इस पर आपको क्लिक करने के बाद यहां पर इस मॉभाइल पे ओटीप चला जाएगा जो टीप तो यहां पर एधार के यहां पर देंगे उसका यहां पर यहां पर रहत हैं तो acknowledgement card की according यह कौन सभी ऐखती है ठीके तो यहाँ पे husband है तो यहाँ पर हम husband choose कर देंगे जो self candidate होगा उसमें टोमाटिक लिए self आजाएगा ठीके उसके बाद यहाँ पे pin code number फिल करेंगे यहाँ पर district फिल कर लेंगे उसके बाद left after same time घ्funded करना चाहतें तो यहां पर डाउंलोड का और ने के बाद करेंगे तो जैसे मेरे पिताीटन अब यह चले गए हैं तो अब यहां पर क्या करेंगे कि यहां पर राम परीडवी यह मेरी मप्मी है तो यहां पर मिए इसी के डाउंलोड करके कि आपको दिखाते हैं तो यहां पर verify पे click करेंगे और यहां पर इस पर किलिक करके यहां पर टायने condition allow करेंगे ठीके उसके बाद यहां पर आउन्टीकेट मोड में किस परकार से verify करना चाहते तो अब पहले उस बार फिंगर प्रिंट के बाद हम से बताये थे कि वाजिसी करना अब जो इस बार जो अधार ओटीपी ऑप्सन चूज करके आपको दिखाते हैं अधार ओटीपी हमने क्लिक किया तो यहां पर देख से थे बेनिफेसरी अधार ओटीपी यानि कि अधार से रेइश्टार्ट मोबाइल नंब और आपको यहां पर डैप करने के बाद यहां पे आंटीपी करने के बाद यहां पर मेरा बंद चुका है यहां पर मिरी मम्मी तो जिनका भी डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर यहां पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहां पर नीचे में डाउनलोड का जो ऑप्सन है आ जाएगा यहां पर देख सकते हैं डाउनलोड ऑप्सन आ चुका है तो डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और इस परकार से यह इसमानकार बना करके डाउनलोड कर सकते हैं और यहां पे कुछ लोग का क्योरी होगा कि यहां पे मिरा इसमानकार बन गया तो अपना इलाज करवा सकते हैं आप बिल्कुल आप इलाज करवा सकते हैं आप पांच लाग तक मुक्त इलाज आप लोग करवा सकते हैं इस इसमानक एक्टिव हो जाता है ठीक है तो आप लोग यह इस प्रकार से अपना इसमानकार बनवास सकते हैं तो दोस्तो आप लोग को इस वीडियो में यही बताने बहले थे आप लोग को इस जनकारी कैसा लगा अगर आप लोग के जनकारी अच्छा लगा हो तो इसे लाइक किजेगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर किजेगा चलिए फिल में ते नेक्ट वीडियो और नेक्ट अपने की साथ अब तक कि जाहिए